Good morning to everyone. Welcome to my channel SBTE Pathshala. Today I am going to discuss previous year question of projection of straight line. ये पार्ट फोर है स्ट्रेट लाइन का, जिसमें पार्ट थर्ड में हम लोग ने Previous Year Question ही डिस्कस किया है और पार्ट वन और पार्ट टू में हम लोग ने basic concept and question solve किया था। ये S B T E Pathshala channel जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद। आज का पहला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, कहता है फिफ्टी एम एम, यहाँ पे देखिए लॉन्ग लिखा है, क्योंकि टाइपिंग मिस्टेक होता है बुक में, यहाँ पे लॉन्ग होगा, क्या होगा, एल होगा, लॉन्ग लाइन होगा। Fifty M M long straight line A B is parallel to H P. देखिए एग्जामिनेशन में ना, जब एग्जाम देने जाएंगे तो क्वेश्चन को आराम से पढ़ेंगे, स्ट्रेट लाइन के क्वेश्चन को बहुत आराम से पढ़ेंगे। पढ़ने में जितना टाइम लगेगा उससे कम में आपको बन जाएगा। पढ़ने का ही है ये, जल्दी में पढ़िए गलती हो जाएगा, इसलिए पढ़ते समय हम बहुत आसानी से पढ़ेंगे और उसके बाद तुरंत बन जाएगा, पढ़ते पढ़ते क्वेश्चन बन जाएगा, इसलिए पढ़ने में टाइम देंगे। Fifty M M long straight line A B is parallel to H P, parallel to H P and incline at thirty degree to V P. देखिए क्वेश्चन पढ़ें तो कहता है कि पैरेलल टू एच पी मतलब लाइन एच पी में है और incline thirty degree to V P, तो थर्टी डिग्री टू वी पी। और गुरु मंत्र में बताए थे कि एंगल बोलेगा वी पी में, बनाएंगे एच पी में, मतलब हम क्लियर हो गए कि लाइन ऐसा होगा, तीस डिग्री इंक्लाइंड पे लाइन ऐसा होगा, ठीक है। अब देखिए the end A is twenty M M above H P and thirty M M in front of V P, draw projection of a straight line अभी बन गया। देखिए कैसे हम लोग ने पहला लाइन लिया एक्स वाई लाइन, ऊपर हम लोग क्या लिखेंगे वी पी, नीचे लिखेंगे एच पी। यहाँ से end A is twenty M M above H P, twenty M M above H P और thirty M M in front of V P हो गया। इंड ए है तो इंड ए यहाँ भी होगा, इंड ए यहाँ भी होगा, ठीक है। अब कह रहा है कि ए बी है और fifty M M long line A B के पैरेलल है और तीस डिग्री इंक्लाइंड है, तो देखिए तीस डिग्री इंक्लाइंड है, थोड़ा सा आ, हम देखिए इसको इरेज कर देते हैं, ऊपर थोड़ा सा बनाते हैं एक्स वाई रेफरेंस लाइन।
ठीक है, ये ऊपर होगा बीस और नीचे होगा तीस, ठीक है। अब जो एंगल होगा ये कितना एंगल होगा, तीस डिग्री इंक्लाइन टू वीपी, ये हमारा ए है और यहाँ भी क्या है, ए है। अब देखिए ये पचास क्या काट लेंगे, कंपास पे रख के मेजर करते काट, और यहाँ काटने के बाद क्या करेंगे, यहाँ से परपेंडिकुलर डालेंगे और इसको यहाँ से मिला देंगे, ये हो जाएगा बी और यहाँ भी होगा बी, ये हो जाएगा बी डैश, ये होगा ए डैश, ये डैश हो जाएगा, ये हो जाएगा फ्रंट व्यू और ये हमारा हो जाएगा टॉप व्यू। देखिए जो क्वेश्चन बोल रहा है नहीं, fifty M M long line है, A B line A B is parallel to H P, parallel to H P है, यहाँ पे लिखेंगे एच पी, नीचे लिखेंगे क्या, ऊपर लिखेंगे क्या V P, and incline thirty degree to V P, thirty degree to V P है, ठीक है। In A is twenty M M, twenty M M, A is twenty M M above the H P and thirty M M in front of, in front बोला था एक्स वाई के नीचे, इन फ्रंट बोला तो एक्स वाई के नीचे है। Draw the projection of straight line पर कंप्लीट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, end A of a straight line A B is, end A of a straight line A B is forty M M below H P and forty M M below H P and twenty M M behind A P. तो below H P behind B P कौन क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट। क्लियर है, कौन सा क्वाड्रेंट है, ये थर्ड क्वाड्रेंट में है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। End V P, end is, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा, end is twenty M M above H P and thirty M M in front of V P. If distance between projectors is fifty M M, draw projection of a straight line. तो देखिए यहाँ पे लिखा इंड, इंड के बाद छोड़ दिया है, तो ये बोल रहा है इंड बी के बारे में, ठीक है। End B is twenty M M above H P and thirty M M in front of V P. तो इसके पिछले वीडियो में ऐसा क्वेश्चन बना चुके हैं, एक्स वाई लाइन होगा, ऊपर वी पी होगा, नीचे एच पी होगा। A is forty M M above the H P और सॉरी कहता है A is forty M M below H P और below H P forty M M, forty M M below H P हो गया, और A B is forty M M below H P and twenty M behind V P. Behind the V P मतलब एक्स वाई के ऊपर, behind the V P X Y के ऊपर ट्वेंटी एम एम हो गया बिहाइंड द वी पी। अब बी, अब जो प्रोजेक्टर्स के बीच की दूरी यहाँ से हम पचास मान ले, यहाँ आया, यहाँ से यहाँ की दूरी कितना आया पचास ले लेते हैं, डिस्टेंस बिटवीन प्रोजेक्टर्स। और B is twenty M M above H P, Twenty M M above H P and thirty M M in front of V P. Thirty M M in front मतलब एक्स वाई के नीचे, एबव मतलब इसको इससे मिला देंगे और इसको ये फोर्टी एम एम है ना, तो थोड़ा सा सॉरी इसको ऐसे थोड़ा मिला के ऐसे कर देंगे, ठीक। तो ये हमारा हो जाएगा, जाएगा हमारा मान लेते हैं A dash B dash A और बी, ये हमारा। इसके बाद इसके अलावा कुछ तो बोला नहीं, कहता है end A of a straight line A B is forty M M below below है, twenty M M behind V P है, B is twenty M M above H P है, thirty M in front of V P है, डिस्टेंस बिन प्रोजेक्टर फिफ्टी है। तो एग्जामिनेशन में ये सब दिखाएँगे, ठीक है। और स्ट्रेट तो ये हमारा क्या हो जाएगा फ्रंट व्यू, ये हमारा क्या हो जाएगा टॉप व्यू। इस तरह से हम क्वेश्चन को बनाएँगे और प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है कि front view of a straight line P Q is, P Q को स्ट्रेट लाइन है उसका front view seventy M M and parallel to V P, V P के पैरेलल है, at makes thirty degree with X Y line. The mid point of the front view is on X Y line. If the line is twenty M M behind V P, draw its projection. देखो ये क्वेश्चन उतना ज़्यादा है नहीं। देखो एक्स वाई रेफरेंस लाइन ले लिया हमने, वी पी ऊपर ले लिया, नीचे हम लोग एच पी ले लिया। देखो पहले तो पी क्यू मिड पॉइंट पे और तीस डिग्री इंक्लाइन, तो हम क्या करते हैं कि एक लाइन है इधर पैंतीस ले लें और इधर पैंतीस ले लें और ये तीस डिग्री इंक्लाइन ले लें, यही बोल रहा है, जैसे बोला वैसे कर रहे हैं। कहता है कि फ्रंट व्यू है जिसका, है ना। अब क्या है कि देखिए इसमें जो है कह रहा है कि front view of a straight line P Q is seventy M M and is parallel to V P at max thirty degree X Y line, X Y के लिए तीस डिग्री बना रहा है। The mid point of front view on X Y line mid point है, ठीक है। अब देखिए अब कह रहा है कि if the line is twenty M behind V P, twenty M M behind the V P मतलब एक्स वाई के ऊपर ट्वेंटी एम एम, और यहाँ से हम लोग पैरेलल लाइन खींच देंगे, ठीक है, खींच सकते हैं कि नहीं, ठीक है। तो इस तरह से भी हम लोग, तो यहाँ से अगर हम बात कर लेते हैं ये पी, यहाँ से अगर इसका नेमिंग कर लें तो ये अगर ये फ्रंट व्यू का मिड पॉइंट है तो पी डैश क्यू डैश भी हो सकता है, पी डैश क्यू डैश, मगर ये पी है तो ये पी डैश हो जाएगा, ये क्यू ठीक है। इस तरह से अब देखिए यहाँ पे पैंतीस है ना, तो ये क्यू डैश यहाँ पे क्यू, ठीक है। तो इस तरह से ये हम क्वेश्चन बनाएंगे, ठीक है। ये, ये इस तरह से आप प्रोजेक्ट कीजिएगा तो यहाँ पे भी आएगा, ठीक है। यहाँ पे ये जो होगा वो क्यू डैश क्यू हो जाएगा, ठीक है। पी क्यू ये जो दूरी हो जाएगा ये हमारा क्यू हो जाएगा। तो इस तरह से इसको बनाइएगा। इसमें ज़्यादा ये एक्चुअली उस टाइप का ये क्वेश्चन जो है उतना ज़्यादा सिस्टमेटिक नहीं दिया हुआ है कि कैसे, मगर ये अकॉर्ड जैसा क्वेश्चन दिया है उसके अनुसार ये सॉल्यूशन है कि front view of a straight line P Q is seventy M M is parallel to V P. तो पैरेलल टू वी पी है तो यहाँ से पी यहाँ से ये पी और ये क्यू मिला दी, पी और ये पी क्यू पी डैश और क्यू डैश हो गया और बिहाइंड द वी पी है और इसी का टॉप व्यू यहाँ से आएंगे तो ये तो कह रहा है कि the front view of a straight line P Q seventy M M, seventy M M है और max thirty degree with X Y, X Y से थर्टी डिग्री बना रहा है और मिड पॉइंट है तो सत्तर का था पैंतीस और पैंतीस इधर ले लिए और if the line is twenty M behind the twenty M M behind the V P एक लाइन खींच दिए, वहाँ से क्रॉस करके जितना आया वो हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से हम बनाएंगे। ये क्वेश्चन उतना ज़्यादा कंसेप्चुअल नहीं है, ठीक है। ये जैसे दिया था वैसे हमने इसको बना दिया है, ठीक है। और बाकी क्वेश्चन पे आप ध्यान दीजिए और आप क्वेश्चन को बनाएं और ज़्यादा से ज़्यादा इसको प्रैक्टिस करें और दोस्तों के साथ ज़रूर इस वीडियो को शेयर करें और वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you.